Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आज हम आपके सामने लेकर के आए हैं डोमेन एंड रेंज के क्वेश्चन। ओके, तो आज का टॉपिक डाल लीजिए कॉपी में हेडिंग डोमेन एंड रेंज। कुछ बढ़िया से क्वेश्चन करने वाले हैं दोस्तों यहाँ पर हम डोमेन एंड रेंज के, और स्पेशली मैं ट्रिग्नोमेट्रिक क्वेश्चन उठाता हूँ आज यहाँ पे आपको प्रैक्टिस के लिए। तो ये एक सिंपल सी प्रैक्टिस क्लास है। देखिए क्वेश्चन मैं आपके सामने उठा रहा हूँ। क्वेश्चन है रेंज ऑफ एफ एक्स, आपके सामने फंक्शन दिया है f x equals to one upon one minus two cos का एक्स, ठीक है ना। बड़े आराम से इस क्वेश्चन को करवाऊंगा। One upon one minus two cos x, क्या निकालना है, रेंज निकालना है, ठीक है ना। तो रेंज निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए सबसे पहले आपको इस फंक्शन को बनाना पड़ेगा, इसकी प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करके आपको बनाना पड़ेगा। अगर आपको एफ एक्स देखने में अच्छा ना लगा करे तो आप इसको वाई लिख लिया करिए। कुछ कुछ मतलब शुरुआत में वाई अच्छा लगता है बच्चों को, तो मैंने ये बता दिया ये आपके पास फंक्शन है, तो आपको y की वैल्यू निकालनी है। एक्चुअली रेंज मतलब वैलिड वैल्यूज़ ऑफ y। तो देखिए इस क्वेश्चन की शुरुआत कहाँ से होगी, ओके सोल्यूशन कहाँ से होगा इस क्वेश्चन का। इस क्वेश्चन का शुरुआत होगी कॉस एक्स से। ओके, कॉस एक्स से शुरुआत होगी इस क्वेश्चन की। तो कॉस एक्स कैसे बनेगा भाई, आप जानते हो जो कॉस एक्स होता है वो माइनस वन से लेके प्लस वन के बीच में लाई करता है, बट यहाँ पे आपके पास में क्या है, माइनस टू है, मतलब कॉस एक्स में आपने माइनस टू का मल्टीप्लाई कर देना है। तो अगर आप यहाँ पर माइनस टू का मल्टीप्लाई करेंगे, सबसे पहले देखिए आप, यदि आप टू कॉस एक्स करते हैं तो टू कॉस एक्स कहाँ से कहाँ लाई करेगा, माइनस टू से लेकर के प्लस टू। अब आप यदि माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये इनइक्वालिटी चेंज हो जाएगी, हो जाएगी प्लस टू, और ये कितनी हो जाएगी माइनस टू। जिसको आप ध्यान से देखें तो ये पलट करके वही इनइक्वालिटी है भाई, माइनस टू से बड़ी है तो माइनस टू कॉस एक्स की वैल्यू माइनस टू से बड़ी और प्लस टू से कितनी है, छोटी है। ओके, अब देखिए आपको क्या ऐड करना है, वन ऐड करना है दोनों तरफ, तो आप वन ऐड कर दीजिए। तो माइनस टू प्लस वन कितना हो गया, माइनस का वन, माइनस का वन, और ये कितना हो गया minus two cos x plus one, और ये कितना हो गया टू प्लस वन थ्री। मतलब minus two cos x plus one की वैल्यू जो है, या इसी को कह लीजिए one minus two cos x, one minus two cos x की जो वैल्यू है वो कहाँ से कहाँ लाई कर रही है, वो वैल्यू लाई कर रही है अपने पास में माइनस वन से लेकर के प्लस थ्री के बीच में। ओके, माइनस वन से लेकर के प्लस थ्री के बीच में। अब देखिए हमें क्या करना है, हमें इसका रेसिप्रोकल करना है। तो जैसे ही मैं इसका रेसिप्रोकल करता हूँ, देखिए तो रेसिप्रोकल करने में मेरे पास जो है वैल्यू जो है थोड़ी सी देखिए क्या हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको ध्यान रखनी चाहिए कि देखिए वन अपॉन, यहाँ पे आपके पास जो वैल्यू है one upon one minus two cos x जो है निगेटिव से लेके प्लस के बीच में जा रहा है, मतलब माइनस वन से लेकर के किसके बीच में जा रहा है, प्लस थ्री के बीच में जा रहा है। चलिए इसको नेक्स्ट पेज में लेके चलते हैं। थोड़ा सा अब अंडरस्टैंडिंग आपको यहाँ पे बढ़ानी पड़ेगी, इसलिए आहिस्ते से आप इसको सीखिए प्लीज़।
चलिए देखिए, अब आपको जो वैल्यू चाहिए है, आपके पास जो फ़ंक्शन है वो कितना है, y is equal to one upon one minus two cos x, मतलब आपको इसका रेसिप्रोकल चाहिए। तो आप अगर डायरेक्ट रेसिप्रोकल करते हैं तो देखिए क्या होने वाला है। अगर आप इसका डायरेक्ट रेसिप्रोकल करेंगे तो माइनस वन, ओके, देखिए आप क्या करेंगे, रेसिप्रोकल कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा एक तरीके से one upon minus one, inequality के साइन चेंज हो जाते हैं रेसिप्रोकल करने पर, तो one upon one minus two cos x और ये जो है कितना आएगा, वन अपॉन थ्री हो जाएगा, ठीक है ना। वन अपॉन जो है कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अब देखिए ये इसको आप यदि सही तरीके से इसको अरेंज करके लिखें तो ये क्या है, इसको यदि आप सही तरीके से लिखें तो देखिए वन अपॉन थ्री से बड़ी वैल्यू है और माइनस वन से छोटी वैल्यू है, ओके। तो इसको यदि आप पलट करके लिखेंगे तो आप लिखेंगे one upon one minus two cos x जो है वो क्या है, वो वन अपॉन थ्री से बड़ा है, ओके, और माइनस वन से क्या है, छोटा है। ये देखिए वन अपॉन थ्री से बड़ा है और माइनस वन से क्या है, छोटा है। वन अपॉन थ्री से बड़ा हो और माइनस वन से छोटा हो, देखिए दो इंटरवल यहाँ पर बनेंगे कि वन अपॉन थ्री से बड़ा और माइनस वन से छोटा। देखिए यदि वन अपॉन थ्री है तो वन अपॉन थ्री से बड़ा इधर की हो जाएगा और माइनस वन से छोटा जो है वो इधर की ओर जाएगा। तो दो अलग अलग बन रहे हैं, क्यों बन रहे हैं देखिए ध्यान से, इसको हमेशा ध्यान रखिएगा इस कंसेप्ट को कि अगर कभी दो नंबर के बीच में जीरो आता है, अगर कभी दो नंबर के बीच में जो है जीरो आएगा, ठीक है ना, तो उनके दोनों के अलग अलग तरफ बनेंगे। ये देखिए एक बन रहा है माइनस वन से कम की ओर, ठीक है ना, एक बन रहा है माइनस वन से कम की ओर और एक बन रहा है वन अपॉन थ्री से इधर की ओर। क्यों बन रहा है? क्योंकि देखिए बीच में जीरो आ रहा है, इसलिए कोई कॉमन इंटरवल ना इधर इधर मिलेगा, दो आंसर्स आपके पास आएँगे जिसको आपको यूनियन करके देना पड़ेगा। तो देखिए आपका जो आंसर आया वो कितना आ गया, one upon two minus one upon two cos x. तो यदि मैं वाई का वैल्यू देखूंगा तो यहाँ से दो चीज़ें निकल के आ रही, वन अपॉन थ्री से बड़ा, तो मैं लिखूंगा y belongs to और वन अपॉन थ्री एक्चुअली क्लोज में ले लीजिए क्योंकि वन अपॉन थ्री यहाँ पे देखिए क्लोज आ रहा है, से लेके कितना इन्फिनिटी, यहाँ इन्फिनिटी जाएगा और यूनियन लिखना पड़ेगा हमको, देखिए यूनियन लिखना पड़ेगा हमको कितना, माइनस वन से लेके माइनस इन्फिनिटी, तो यूनियन में हम लिखते हैं minus infinity to minus one close. इसको अच्छे से लिख दीजिए क्योंकि पहले निगेटिव इंटरवल आता है बाद में पॉजिटिव, तो minus infinity to minus one union one upon three to infinity. तो इस तरीके से डोमेन और रेंज के क्वेश्चंस को आपको करना है, ठीक है, डन।